Hi everyone, welcome back. आज मैं आपके साथ दो तरह की Cake की recipe शेयर करने वाली हूँ। ये Cake ना बहुत स्पेशल है, वो इसलिए क्योंकि ये 10 मिनट में बन के तैयार हो जाएंगे। कोई कुकिंग या बेकिंग करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल Bread जो आप घर पे जिनसे सैंडविचेस बनाते हो ना, उसी Bread के साथ ये दो अलग अलग फ्लेवर, एक chocolate और एक वनीला, जो भी आपको पसंद है, इन दोनों में से ट्राई कर सकते हैं। दोनों ही बहुत आसान है, सिंपल से इंग्रेडिएंट है और इसे बच्चे भी बना सकते हैं। तो इस Father's Day पे इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हार्ट Cake की recipe देख लेते हैं। इसे हम वनीला फ्लेवर में बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने आठ स्लाइसेस जो हैं वो Bread की ली हैं। इसे हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। चार चार पार्ट्स में मैंने डिवाइड कर लिया है और इन्हें एक साथ ही कट करना है, क्योंकि अगर हम एक साथ कट करेंगे ना तो इनकी शेप जो है बिल्कुल इक्वल आएगी, एक जैसी आएगी। अगर आप सिंगल सिंगल कट करेंगे तो हो सकता है शेप्स जो है वो अलग अलग आए, इसलिए चार अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड करके इसकी एजेस कट कर लें। और इसकी एजेस को भी आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है, इसके साथ भी ढेर सारी आप recipes बना सकते हो। सिंपल इसका जो पिज़्ज़ा भी आप बना सकते हो। पिज़्ज़ा तो अक्सर बच्चों को पसंद आता ही है। उसकी recipe मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। वैसे तो आप इनको अदरवाइज़ आप सुखा करके इनके Bread क्रम्स भी यूज़ कर सकते हो, बट अगर पिज़्ज़ा बनाना है तो वो भी आप recipe देख सकते हो। तो उसके बाद इसे हम क्रीम के साथ बनाने वाले हैं। Don't worry, अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो सेकंड ऑप्शन जो है ना वो सिंपल आप chocolate जो आती है ना उसके साथ बना सकते हो, उसमें कोई क्रीम की ज़रूरत नहीं है। बट ये हम वनीला फ्लेवर में बना रहे हैं। ये Cake ना बिल्कुल बेकरी Cake जैसा बन के ही तैयार होता है, जो वनीला फ्लेवर में आपको बेकरी पे मिलता है ना, तो उसी तरह से बन के तैयार होगा। अगर व्हिपिंग क्रीम है तो ये वाली recipe ट्राई कर सकते हैं। अगर व्हिपिंग क्रीम नहीं है, नॉर्मल आप chocolate तो आप घर मार्केट से ले ही सकते हो, तो आप सेकंड recipe फॉलो कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर व्हिपिंग क्रीम है तो उसे इस तरह से व्हिप कर लीजिए। व्हिपिंग मशीन नहीं है, don't worry, आप नॉर्मल फॉक से भी या विस्कर से भी इसे व्हिप कर सकते हो। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। और सेकंड, आपको थोड़ा सा गर्मियाँ हैं अभी तो मौसम का ध्यान रखें, इसे पहले ठंडा कर लें फ्रिज में अच्छे से, फिर ही यूज़ करें, या फिर आप नीचे आइस बॉल रख करके भी इसे व्हिप कर सकते हैं। अगर आप एसी रूम में हैं तो फिर तो ईजिली हो जाती है, लेकिन गर्मी में इसे व्हिप करने में बहुत टाइम लग जाता है। तो हो सके तो नीचे आइस बॉल या फिर एसी रूम में रह करके ही इसे व्हिप करें। बट अगर आपका व्हिपिंग क्रीम वाला ही Cake बनाने का मन है ना, जो बिल्कुल बेकरी जैसा बनता है, तो वो भी आप बना सकते हो। कोई ज़्यादा महंगी नहीं आती है ये क्रीम। आप अमूल का छोटा सैशे ले सकते हो, ढाई सौ एम एल का जो होता है, ईज़िली मिल जाता है। वो सेवेंटी या एटी के बीच में आ जाता है। तो मार्केट से अगर आप Cake लेने जाओ ना तो कितने एक्सपेंसिव आते हैं और हाइजीनिक भी नहीं होते हैं। तो अगर आपको बेकिंग नहीं भी आती है ना तो आप इनको फॉलो करके, इस recipe को फॉलो करके बिल्कुल मार्केट जैसा Cake बना सकते हो। तो चलिए, हमारी क्रीम जो है अच्छे से व्हिप हो चुकी है। उसमें हम इसमें पाउडर्ड शुगर ऐड करेंगे। नॉर्मल चीनी को पाउडर बना लीजिए, छान लीजिए, फिर इसमें ऐड कर दीजिए। और साथ ही में वनीला फ्लेवर में बना रहे हैं तो नो डाउट इसमें वनीला फ्लेवर तो जाएगा ही। तो अगर वो भी आपके पास नहीं है तो don't worry, कुछ ना कुछ आप कोई और फ्लेवर ऐड कर सकते हो। आप इसमें पिसी हुई इलायची डाल सकते हो, अगर कुछ भी जिस तरह का आप फ्लेवर बनाना चाहते हो, रोज़ आपके पास है तो रोज़ एसेंस डाल सकते हो, आप उस जिस भी, जो भी आप इसमें फ्लेवर ऐड करोगे, ये वैसा ही बन जाएगा। तो वेनीला में बना रहे हैं तो मैंने इसलिए वेनीला इसमें एसेंस ऐड किया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक पाइपिंग बैग लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो वो आप नॉर्मल दूध की थैली आती है ना, उसको भी यूज़ कर सकते हो। तो बस हमारी क्रीम बनके तैयार है। अब दूसरी तरफ मैं थोड़ा सा यहाँ पे आ, आ, थोड़ा मिल्क ले रही हूँ। नॉर्मल ये चिल्ड मिल्क है, ठंडा दूध है, बॉईल किया हुआ। उसमें थोड़ा सा वेनीला एसेंस और मीठा जो है मैंने इसमें डाला है, मीठा चीनी का पाउडर ही ऐड किया है। इसे हम मॉइस्ट करेंगे क्योंकि हमारी जो ब्रेड है ना वो बिल्कुल ड्राई है, तो उसे मॉइस्ट करने के लिए यहाँ पर मैं दूध यूज़ कर रही हूँ। लेकिन दूध हमें प्लेन नहीं यूज़ करना है, उसमें फ्लेवर भी होना चाहिए और थोड़ा सा उसमें मिठास भी होनी चाहिए। उसके बाद हम इसमें हर लेयर के ऊपर थोड़ी सी व्हिपिंग क्रीम इसमें डालेंगे। आप स्पून से भी डाल सकते हो, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगता है। बस एक अच्छी सी हम इसमें लेयर डाल देंगे। उसके बाद जो बाकी की है ना, चार हमें इस इसी तरह से लेयर्स बनानी है। हर एक लेयर को हमें मॉइस्ट करना बहुत ज़रूरी है, तभी जो ब्रेड है ना हमारी वो Cake के स्पॉन्ज जैसी लगेगी। और मीठा भी इसमें अच्छा होना चाहिए और फ्लेवर भी होना चाहिए। तो बस इसी तरह से हर लेयर को हम मॉइस्ट करते हुए ऊपर से व्हिपिंग क्रीम से कोट कर देंगे। तो ये चार का सेट हमने अलग बना लेना है और चार का सेट हमें अलग से इसी तरह से बना लेना है। इसे कैसे यूज़ करना है वो हम आगे देखेंगे। इसीलिए हमने अलग अलग चार चार के सेट में इसे कट किया था। तो दोनों ही चार चार के सेट हमारे यानी एट जो हमारी ब्रेड की स्लाइसेस है वो बनके तैयार है। जो एक है वो हम ऐसे ही रखेंगे पूरा, और दूसरा जो सेट है चार ब्रेड्स का, उसे हम इस तरह से बीच में से कट करके ट्रायंगल बना लेंगे। क्योंकि हम इसे हार्ट शेप में बना रहे हैं ना, तो इसलिए हम इसे शेप बनाने के लिए थोड़े से हमें अलग एफर्ट्स करने पड़ेंगे। अगर आप स्क्वायर में बना रहे हैं तो आप इसे सिंपली चार ब्रेड रखिए तो आपका Cake बन जाएगा। लेकिन हार्ट शेप में बनाने के लिए इस तरह से हम ट्रायंगल में कट कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हमारी पेस्ट्री जैसे लग रही है ना। अभी आप इसे पेस्ट्री जैसे बना के भी खा सकते हो। वैसे भी आप इस तरह से ब्रेड को खाओगे ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से हमें इसे सेट कर लेना है ताकि इसे हम हार्ट शेप में कट कर सकें। अगर आपको हार्ट शेप कट करना मुश्किल हो रहा है तो नॉर्मल आप किसी पेपर पे कट कर लीजिए हार्ट शेप को और इसके ऊपर रख के उसे उस तरह से एक प्रॉपर शेप में कट कर लेंगे। और इस तरह से अभी ना ये ब्रेड जो है अच्छे से मॉइस्ट हो चुकी है तो बहुत अच्छे से साथ में जुड़ जाती है ये। इस तरह से जब आप इसके ऊपर नाइफ़ फेरोगे ना तो एक दूसरे के साथ ये बिल्कुल आराम से ज्वाइन हो जाती है, क्योंकि अभी थोड़ी सी मॉइस्ट होती है। तो इसी तरह से हमें परफेक्ट हमने हार्ट की शेप बना लेनी है। जैसे भी आपको ठीक लगता है, आप पेपर से या अपने हाथ से अगर आप वैसे ही परफेक्टली कट कर सकते हैं तो इसी तरह से आप रख के अंदाजे से कट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप किसी स्टेंसिल या फिर किसी पेपर का यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हार्ट शेप में मेरी ये ब्रेड बन के तैयार हो गई है, यानी कि Cake का जो हमारा बेस है, स्पॉन्ज है, वो हमने बना लिया है। बहुत आराम से ये बन गया है। आप इसे अपनी मनपसंद शेप में कट कर सकते हैं। बस अब नेक्स्ट स्टेप जो है इसे कोटिंग करनी है हमने क्रीम के साथ में, जो क्रीम हमने पहले से व्हिप करके रखी है। इसके ऊपर आप किसी भी तरह से आइसिंग करना चाहते हैं वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। आप चाहे तो इसे रफली आइसिंग करके आप, या फिर इसे आप कलरफुल जो व्हिपिंग क्रीम है उसमें हल्का सा फूड कलर ऐड करके अपने मनपसंद कलर में आप इसे बना सकते हैं।
तो उसके बाद मेरे पास ये वाली नोज़ल थी तो मैंने इससे इस, इसके ऊपर थोड़े रिबन जैसे बनाए हैं आइसिंग के लिए। आप अपनी मर्ज़ी से आइसिंग कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप नॉर्मल रोज़ पेटल के साथ भी इसे सजा सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स के साथ सजा सकते हैं। मेरे पास ये थोड़े से पर्ल्स थे, वो भी मैंने इसके ऊपर डाल दिए हैं। इसके ऊपर की जो आइसिंग है वो आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। आपको अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे ना, अगर आपके पास नोज़ल नहीं है तो आप नॉर्मल जो इस पाइपिंग बैग से भी बहुत अच्छे नोज़ल खुद बना सकते हैं। तो बस हमारा ये हार्ट वाला वेनीला फ्लेवर में Cake बनके तैयार है। नेक्स्ट recipe जो है ना, उसमें आपको किसी तरह की क्रीम की ज़रूरत नहीं है, यानी व्हिपिंग क्रीम की ज़रूरत नहीं है। तो ये वाला Cake है हमारा बबल हाइव Cake. ये एकदम चॉकलेटी Cake बनता है, बहुत आसान है इसकी recipe. इसमें आपको कोई व्हिपिंग क्रीम की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से लेयर्स में बन के तैयार होगा ये। एकदम chocolate का अगर आपको पसंद है ना तो ये Cake आपको बहुत पसंद आएगा। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। ये भी हम सिंपल Bread के साथ ही बनाएंगे। तो चलिए recipe देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने चार Bread ली हैं। नॉर्मल आप सैंडविच Bread भी ले सकते हैं या फिर आटा Bread या ब्राउन Bread, जो भी Bread आपके पास अवेलेबल है वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसे मैं ब्राउन Bread के साथ बना रही हूँ। तो इसमें भी हम एजेस जो है वो कट कर देंगे, क्योंकि Cake का जो स्पॉन्ज होता है ना वो बिल्कुल सॉफ्ट होता है। उसी तरह का टेक्सचर देने के लिए हम इसके एजेस जो है वो कट कर देंगे। लेकिन जब भी आप कोई Cake बनाने के लिए इसकी एजेस कट करते हैं ना, तो जितना आपने उसको हाइट देनी है वो सारी ब्रेड्स को आप एक ही साथ कट करें। उसके बाद मैं इसे सर्कल शेप में बना रही हूँ, तो मैंने इसकी एजेस जो है वो कट कर दी हैं। अगर आप इसे स्क्वायर में बनाना चाहते हैं तो आप इसकी एजेस रख सकते हैं, it's totally up to you. उसके बाद मैंने यहाँ पे डार्क chocolate ली है। आप डार्क chocolate या कोई भी chocolate आपके पास अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। मैं डार्क chocolate यूज़ कर रही हूँ। इसे हम थोड़ा सा इसमें बटर या फिर घी जो है ऐड करके इसे मेल्ट करेंगे। जैसे डार्क chocolate है ना जो वो बिल्कुल, ये जो Cake है हमारा हेल्दी बनने वाला है, क्योंकि इसमें हम डार्क chocolate यूज़ करेंगे और जो Bread भी मैंने ब्राउन Bread यूज़ करी है, और इसे हम मेल्ट कर लेंगे। आप इसे माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं या फिर आप इसे डबल बॉयलर मेथड से, यानी कि नीचे उबलता हुआ पानी रख करके उसके ऊपर आप ये बर्तन रखेंगे ना तो मेल्ट हो जाती है chocolate. या फिर आप थर्टी थर्टी सेकेंड के गैप में माइक्रोवेव में भी इसे मेल्ट कर सकते हैं। कॉन्टीन्यू आप इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए मत गर्म कीजिएगा अगर माइक्रोवेव में कर रहे हैं, उससे ये जो है ना सूख सी जाती है, अच्छी नहीं होती है। लेकिन थर्टी सेकेंड के लिए गर्म कीजिए, उसके बाद इसे मिक्स कीजिए, फिर से थर्टी सेकेंड के लिए गर्म कीजिए जब तक ये मेल्ट नहीं हो जाती है। अब वो डिपेंड करता है किस टेक्सचर में है और किस टेम्परेचर में आप इसे गर्म कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं घर की जो मलाई होती है ना, दूध के ऊपर जो मलाई आती है फ्रेश वाली, वो मलाई इसमें ऐड कर रही हूँ। इसका ध्यान रखें कि आपको थिक वाली मलाई ही पहले अच्छे से फेंट लीजिए, वो यूज़ करनी है, आपको उसमें दूध नहीं यूज़ करना है।
तो बेसिकली हम यहाँ पे chocolate गनाश बना रहे हैं। तो इसकी कंसिस्टेंसी मैंने टू इस टू वन की रेशो रखी है, यानी डबल chocolate है और जितनी आपने chocolate यूज़ की है उसका आधा जो है मैंने इसमें क्रीम डाली है। इसे अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है, उसी से इसमें एक अच्छी कंसिस्टेंसी आएगी। उसके बाद ये मैं डार्क chocolate यूज़ कर रही हूँ, तो इसमें मीठा तो बिल्कुल नहीं था, तो मैंने मीठे के लिए इसमें थोड़ा चीनी का पाउडर यूज़ किया है। अगर आप मीठी वाली chocolate यूज़ कर रहे हैं तो आप जो मीठा मीठा है ना इसमें, वो आप उस हिसाब से एडजस्ट करें इसमें कि कितनी इसकी क्वांटिटी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे अगेन हमें Bread को मॉइस्ट करने के लिए मैंने मीठा दूध यूज़ किया है, यानी कि दूध में थोड़ा सा चीनी डाली है, उसको अच्छे से मीठा कर लिया है। उसके बाद ठंडा दूध हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे हल्का सा कॉफ़ी पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हो, उससे इसका जो फ्लेवर है ना और भी ज़्यादा एनहांस हो जाएगा। फिर इसी गनाश के साथ में हम इसमें एक लेयर बनाएंगे, जिस तरह से हमने वेनीला जो Cake बनाया था उसमें कोटिंग करी थी, उसी तरह से हम इसमें एक एक लेयर बनाते जाएंगे, मॉइस्ट करते जाएंगे और ऊपर से गनाश को है इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है ये। इस तरह से आप पेस्ट्री भी बना सकते हो, अगेन Cake भी बना सकते हो। अब आपकी मर्ज़ी है, इसके ऊपर आप किसी तरह से भी इसको आप डेकोरेट कर सकते हो। आप चाहो तो इसके ऊपर व्हिपिंग क्रीम से भी आप डेकोरेट कर सकते हो, या फिर chocolate के साथ भी डेकोरेट कर सकते हो, या गनाश के साथ ऐसे ही रख सकते हो। तो अगेन मैंने यहाँ पे chocolate ली है, ये नॉर्मल chocolate है, इसको मैंने मेल्ट कर लिया है नॉर्मल उसी तरह से जैसे oven में मैंने किया था। आप डबल बॉयलर मेथड या जैसे भी आप इसे कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बबल पेपर लिया था। अगर आपके पास बबल पेपर नहीं है तो आप नॉर्मल एक ओ एच पी शीट आती है ना, ट्रांसपेरेंट सी जो शीट रहती है, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, कोई प्लास्टिक पेपर यूज़ कर सकते हो। लेकिन हम इसे हाइव शेप देने वाले हैं, तो मैंने यहाँ पे बबल पैकिंग जो है, जो आती है ना चीज़ों के साथ में, जो थोड़े से डेलिकेट प्रोडक्ट्स होते हैं फ्रेजाइल से, उनमें पैकिंग के साथ आती है ना, वही वाला मैंने यूज़ किया है, अच्छे से वॉश करके यूज़ किया है। इसके ऊपर हम chocolate को स्प्रेड कर देंगे। ये स्टेप ना हमें फटाफट करना है क्योंकि अभी chocolate जो है वो गर्म है, मेल्टेड है, तो मेल्टेड में ही हमें ये प्रोसेस करना है क्योंकि सूख गई ना तो फिर ये अच्छे से अपनी शेप ले लेती है। तो शेप लेने से पहले हमें इसे इस तरह से करना है और उसके बाद हल्की सी जब ये चिपक जाएगी ना, थोड़ी सी हल्की सी जम जाएगी, उसके बाद हमने जो Cake बना के रखा था उसके चारों तरफ इसे हमें लगा देना है। लेकिन आपको इसे सुखाने से पहले लगाना है, हल्की सी सूखनी चाहिए, यानी आप दस पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख दो, दस पंद्रह नहीं ज़्यादा ही हो जाएगा, मतलब कुछ देर के लिए पाँच छः मिनट के लिए फ्रिज में रख दो। अगर सर्दियाँ हैं ना तो बाहर ही फटाफट जम जाएगी ये। मैंने ये सर्दियों में बनाया था तो फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी, पाँच दस मिनट मैंने रखा था तो वो हल्की सी जमनी शुरू हो गई थी। तो उस स्टेज पे हम इसे कवर कर देंगे और उसके बाद इसे फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में हमने इसे आधे घंटे के लिए रखना है। तब जब ये फ्रिज में रख दोगे ना तो ये अपने आप बबल पैकिंग को छोड़ना शुरू कर देगी, क्योंकि अंदर की जो chocolate है ना वो जम जाती है और एक अच्छी शेप ले लेती है, जो बबल्स है ना वैसी शेप ले लेती है। और धीरे धीरे बिल्कुल हल्के हाथों से आपने इसे निकालना है।
अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा निकालने में मुश्किल हो रही है, अभी जमा नहीं है, तो थोड़ी देर आप और फ्रिज में रख दीजिए, लेकिन बिल्कुल हल्के हाथों से निकालिए। जब ये अच्छे से जम जाएगी ना तो बहुत ईजीली निकल जाती है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसकी शेप आनी शुरू हो गई है। बिल्कुल रफ़ टफ सा हमारा ये Cake बन के तैयार होता है। और मेंस के लिए तो ये Cake जो है ना बहुत ही अच्छा है, एकदम रफ़ टफ लुक वाला है। और अगर आपको chocolate पसंद है ना तो ये Cake आपको बहुत पसंद आएगा, इसे ज़रूर ट्राई करना। और अगर recipe आपको पसंद आई है, मेरे एफ़र्ट्स आपको पसंद आए हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी मेरे पास गोल्डन डस्ट थी, अगर आपके पास है तो आप लगा सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे आप ऊपर से कोको पाउडर से भी रफ़ लुक और दे सकते हो, या फिर शुगर पाउडर होता है उसको भी आप थोड़ा सा इसके ऊपर लगा सकते हो, तो एक रफ़ लुक सी आ जाती है जो काफ़ी अच्छी लगती है। लेकिन मेरे पास ये गोल्डन डस्ट थी, एडिबल जो गोल्डन डस्ट होती है, तो वो मैंने इसके ऊपर लगाई थी, तो एकदम हाइव जैसा इसका लुक लग रहा था। ऊपर से मैंने स्ट्रॉबेरीज ऐड करी हैं और थोड़े से मिंट लीव्स, आप चाहो तो मैंगो भी आजकल सीज़न में है, मैंगो भी चॉप करके डाल सकते हो, जिस तरह से भी आपको पसंद है, आपके फादर को पसंद है, उस तरह से आप इसको डेकोरेट कर सकते हो। तो I hope ये recipes आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है ना तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। और इस तरह से ना सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ बनी हुई recipes अगर आप देखना चाहते हैं और भी, और बिल्कुल हेल्दी वे में और भी मैं recipes शेयर करने की कोशिश करती हूँ, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप किसी भी वीडियो को मिस ना कर सको। तो मिलते हैं कल एक और नई recipe के साथ में। Till then bye bye, take care.